lichi का फल अपने आकर्षक रंग, स्वाद और गुणवत्ता के कारण भारत में ही नहीं, बल्कि दुनिया भर में मशहूर है। विश्व में lichi उत्पादन में भारत का चीन के बाद दूसरा स्थान है। इसकी खेती के लिए एक विशिष्ट जलवायु की आवश्यकता होती है, इसलिए इसकी खेती हर जगह नहीं हो सकती। अगर lichi की बागवानी की बात करें तो मुख्य रूप से ये बिहार, उत्तर प्रदेश, झारखंड में की जाती है। इसके अतिरिक्त पश्चिम बंगाल, पंजाब और हरियाणा के कुछ क्षेत्रों में इसके सफल उत्पादन का प्रयास किया जा रहा है। हमारे देश की lichi अपनी गुणवत्ता के लिए देश विदेश में प्रसिद्ध हो रही है। भारत में lichi का ताजा फल मई से जुलाई तक उपलब्ध होता है और आपको बता दें, अंतर्राष्ट्रीय बाजार में इसे निर्यात करके विदेशी मुद्रा अर्जित की जा सकती है। चलिए आज आपको lichi की वैज्ञानिक तकनीक से जुड़ी जानकारी बताते हैं। समशीतोष्ण जलवायु lichi के उत्पादन के लिए बहुत उपयुक्त मानी जाती है। जनवरी से फरवरी के महीने में आसमान साफ रहता है। तापमान में वृद्धि एवं शुष्क जलवायु होने से lichi में अच्छा मंजर आता है, जिसमें ज्यादा फूल और फल लगते हैं। मार्च एवं अप्रैल में गर्मी कम पड़ने से lichi के फलों का विकास अच्छा होता है। साथ ही अप्रैल से मई आते आते वातावरण में सामान्य आर्द्रता रहने से फलों में गूदे का विकास एवं गुणवत्ता में सुधार होता है। मिट्टी कैसी हो? lichi की बागवानी के लिए सामान्य पीएच मान वाली गहरी बलुई दोमट मिट्टी, कैलकेरियस मृदा जिसकी जल धारण क्षमता अधिक है, इसकी खेती के लिए उत्तम मानी गई है। हल्की अम्लीय एवं लेटराइट मिट्टी और अधिक जल धारण क्षमता एवं ह्यूमस युक्त मिट्टी इसके पैदावार एवं फलोत्पादन के लिए उपयुक्त मानी जाती है। ध्यान रहे, जल भराव वाले क्षेत्र lichi की खेती के लिए सही नहीं है। lichi की उन्नत किस्मों की बात करें तो शाही, त्रिकोलिया, अजौली, ग्रीन और देसी प्रमुख है, जो 15 से 30 मई के आसपास पककर तैयार हो जाती है, जबकि माध्यम किस्में टेक जबकि मध्यम किस्म में डी रोज, अर्ली बेदाना और स्वर्ण रूपा प्रमुख है और चाइना, पूर्वी और कस्बा अन्य lichi की किस्में हैं। पौधारोपण कैसे करें? lichi एक पूर्ण विकसित वृक्ष होता है जो आकार में बड़ा होता है, अतः इसे औसतन 10 बाय 10 मीटर की दूरी पर लगाना चाहिए। वर्षा प्रारंभ होते ही जून के महीने में दो से तीन टोकरी गोबर की सड़ी हुई खाद, करंज अथवा नीम की खली, हड्डी का चूरा अथवा सिंगल सुपर फॉस्फेट एवं क्लोरपाइफास थीमेट को गड्ढे की ऊपरी सतह की मिट्टी में अच्छी तरह मिलाकर गड्ढा भर देना चाहिए। पौधा लगाने के पश्चात उसके पास की मिट्टी को ठीक से दबा दें एवं पौधे के चारों तरफ एक थाला बनाकर दो से तीन बाल्टी पानी डाल देना चाहिए।
लीची की बागवानी के लिए जल प्रबंधन सही होना चाहिए। पानी की कमी से फल का विकास रुक जाता है और फल चटकने लगता है। अतः उचित जल प्रबंधन से गूदे का समुचित विकास होता है। बूंद बूंद सिंचाई विधि द्वारा प्रतिदिन सुबह एवं शाम चार घंटा पानी देने से लीची के फलों का अच्छा विकास होता है। ध्यान रखें, लीची के सफल उत्पादन के लिए मृदा में लगातार उपयुक्त नमी का रहना अति आवश्यक है। लीची के पौधे लगाने के पश्चात शुरुआत के तीन से चार वर्षों तक समुचित देखरेख करने की आवश्यकता पड़ती है। प्रारंभ के तीन से चार वर्षों में पौधों की अवांछित शाखाओं को निकाल देना चाहिए, जिससे मुख्य तने का उचित विकास हो सके। कई बार देखा जाता है पूर्ण विकसित पौधों में शाखाओं के घने होने के कारण पौधों के आंतरिक भाग में सूर्य का प्रकाश नहीं पहुंच पाता है, जिससे अनेक कीटों एवं बीमारियों का प्रकोप देखा गया है। इस बारे में फिर कभी और बात करेंगे। आपकी जानकारी के लिए बता दें, लीची के वृक्ष को तैयार होने में लगभग 15 से 16 वर्ष का समय लगता है। अतः प्रारंभिक अवस्था में लीची के पौधों के बीच की खाली पड़ी जमीन में आप फलदार पौधों एवं दलहनी फसलों या सब्जी लगा सकते हैं। इससे किसान भाइयों को अतिरिक्त लाभ के साथ साथ मृदा की उर्वरा शक्ति का भी विकास होता है। तो दोस्तों, कैसी लगी आपको ये आज की जानकारी? अपनी राय कमेंट सेक्शन में जरूर दीजिए और इस जानकारी को ज्यादा से ज्यादा शेयर कीजिए।